नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जो आज एक एग्जाम हुआ Ukpsc के द्वारा Upper pcs 2021 का एग्जाम कंडक्ट करवाया गया। उस एग्जाम की अभी हम यहाँ पे एक प्रोविजनल आंसर की को देखेंगे। इसमें आपके पूरे 150 क्वेश्चन पूछे गए थे, जिसमें आपके general study, current affair, Uttarakhand सभी से क्वेश्चन पूछे गए थे, साइंस से, इकोनॉमिक्स से, सभी 150 क्वेश्चंस को हम यहाँ पे देखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। और ये एक प्रोविजनल आंसर की है, यानी कि अनुमानित आंसर की है। आप इससे अपने आंसर को मैच कर सकते हैं। कुछ क्वेश्चंस के आंसर मुझे नहीं मिले तो उनके आंसर यदि आपको पता है तो आप नीचे कमेंट करके उनको जरूर बताएं। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा देश अफ्रीका महाद्वीप में अवस्थित नहीं है? तो अफ्रीका में कौन सा देश नहीं है महाद्वीप में? सही आंसर है ऑप्शन बी गुआना। ठीक है, जो गुआना है यह आपके दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप में स्थित है। दूसरा प्रश्न था, संसार में सबसे लंबी धरातलीय पर्वत श्रृंखला कौन सी है? सही आंसर है एंडीज पर्वत श्रृंखला। ठीक है, नंबर तीन है, जहां पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट मिलते हैं वहां कौन सी पहाड़ी स्थित है? सही आंसर है नीलगिरी की पहाड़ियां। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा चौथा, आपने बताना था कि जो जलधारा है उत्तरी अटलांटिक महासागर की, वो इसमें कौन सी है जो वहां पे प्रवाहित नहीं होती? तो इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना होगा, क्योंकि इसका आंसर मुझे नहीं मिला। ठीक है, ज्यादातर जो गल्फ स्ट्रीम और बेंगुला है ये दोनों तो उत्तरी अटलांटिक महासागर की हैं, इन दोनों में से ही एक ऑप्शन यहां पर सही होगा। ठीक है, तो आप कमेंट करके जरूर बताएं। नेक्स्ट है, विश्व का दूसरा सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? विश्व का दूसरा सबसे बड़ा द्वीप है ऑप्शन सी न्यू गिनी। ठीक है, पहला सबसे बड़ा है ग्रीनलैंड, दूसरे नंबर पे आता है न्यू गिनी। ठीक है, नेक्स्ट है छठवां, इसका आंसर भी आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन विश्व की दूसरी सबसे लंबी नदी है? तो दुनिया की दूसरी सबसे लंबी नदी है अमेज़न। ठीक है, पहले नंबर पे नील नदी आती है और दूसरे नंबर पर अमेज़न आती है। निम्नलिखित में से कौन कायांतरित चट्टान का उदाहरण नहीं है? तो इनमें से कायांतरित चट्टान का उदाहरण नहीं है ऑप्शन डी डोलोमाइट, ये एक अवसादी चट्टान का उदाहरण है। कौन सा पठार अरावली एवं विंध्य श्रेणियों के मध्य में स्थित है? तो सही आंसर है ऑप्शन बी, ऑप्शन ए हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, जो मालवा का पठार है ये अरावली और विंध्याचल श्रेणियों के मध्य में स्थित है। विश्व में किस देश को चीनी का कटोरा कहते हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी क्यूबा। निम्नलिखित में से कौन सी नदी सतलज नदी की सहायक नदी नहीं है? सही आंसर है हमारा यहां पर ऑप्शन डी ब्यास नदी। ठीक है, ऑप्शन सी करना, ऑप्शन सी रावी नदी जो है सतलज की सहायक नदी नहीं है, रावी चेनाब की सहायक नदी है। बाकी ब्यास, स्पीति और बसपा ये सतलज की सहायक नदियां हैं।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथन किसने कहा था? वनस्पति जलवायु का सही मापदंड है, यह स्टेटमेंट कोपेन के द्वारा दिया गया था। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी परत सममंडल में सम्मिलित नहीं है? तो इसका आंसर भी आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। कोडरमा किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो कोडरमा जो है यह अभ्रक यानी माइका के लिए प्रसिद्ध है। भारत का पिट्सबर्ग किसे कहते हैं? भारत का पिट्सबर्ग जमशेदपुर को कहा जाता है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। माता टीला बांध किस नदी पर बना हुआ है? माता टीला बांध बेतवा नदी के ऊपर बना हुआ है। एचवीजे प्राकृतिक गैस पाइपलाइन निम्नलिखित में से कौन सा गैस पंपिंग स्टेशन नहीं रखती है? तो अब देखिए यहां पर गुना में तो रखती है, इसके अलावा जो अदर ऑप्शन है उससे रिलेटेड मुझे कोई भी जानकारी इंटरनेट पे नहीं मिली। तो आप इन तीनों में से देख सकते हैं, गुना इसका आंसर नहीं होगा शायद, क्योंकि यहां पर इसका रिलेटेड है। ठीक है, तो इसका भी आपको कमेंट में बताना है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य 2011 में सबसे अधिक लिंग अनुपात रखता है? देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक लिंग अनुपात केरल का है, लेकिन आपको पूछ रहा है निम्नलिखित में से, इन चारों में तमिलनाडु का सर्वाधिक है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा द्वीप लक्षद्वीप द्वीप समूह का अंग नहीं है? लक्षद्वीप देखिए 36 द्वीपों से मिलकर बना है। तिलंग चौक जो है ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह का हिस्सा है। ठीक है, लक्षद्वीप का हिस्सा नहीं है। नेक्स्ट है, कोपेन ने भारत के विशाल मैदान की जलवायु के लिए निम्नलिखित में से कौन से शब्दों का प्रयोग किया था? सही आंसर है हमारा ऑप्शन सी, सीडब्ल्यूजी शब्दों का इस्तेमाल कोपेन के द्वारा किया गया। ठीक है, उत्तराखंड के कितने जनपद अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं से जुड़े हैं? सही आंसर है 5 जनपद अंतर्राष्ट्रीय सीमा से जुड़े हैं। भारत की 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड राज्य के किन जनपदों में 2001 से 11 के दौरान नेगेटिव जनसंख्या वृद्धि दर दर्ज की गई? रिपीटेड क्वेश्चन है, अल्मोड़ा और पिथौरागढ़ पौड़ी गढ़वाल इसका सही आंसर है। ठीक है, गोविंद राष्ट्रीय पार्क में सम्मिलित है, सही आंसर है भागीरथी का उद्गम क्षेत्र। ठीक है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। देखिए ये जो सेट ए है और इसमें जो प्रोविजनल आंसर की यानी कि अनुमानित है, जो मुझे आंसर मिले वो सारे मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। मैक्सिमम आंसर मिले, कुछ क्वेश्चंस के नहीं मिले जो आपको कमेंट बॉक्स में बताने हैं यदि आप उनके बारे में जानते हैं। नेक्स्ट है हमारा, बाकी जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ मैक्सिमम चांस है कि वही सही है। बहुत ज़्यादा सर्च करने के बाद मैं आपको यहाँ पर ये प्रोविजनल आंसर की प्रोवाइड करवा रहा हूँ। निम्नलिखित में से कौन सा स्थान शिडकुल से संबंधित नहीं है? सही आंसर है ऑप्शन ए रुड़की। उसके बाद भी यदि अगर कोई आंसर गलत होता है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं ताकि उसको करेक्शन किया जा सके।
खैर किस प्रकार के वन में पाया जाने वाला वृक्ष है? खैर वृक्ष जिससे कत्था प्राप्त होता है, यह एक प्रकार का उपोष्ण कटिबंधीय वन है, वनों का प्रकार है। ठीक है, यदि किसी पंचायत को भंग किया जाता है तो उसके चुनाव छह माह के भीतर होने चाहिए। भारतीय संविधान के निम्न में से किस अनुसूची में दल बदल विरोधी अधिनियम के प्रावधान मौजूद हैं? सही आंसर है दसवीं अनुसूची में। लोक लेखा समिति के लिए लोकसभा से कितने सदस्य निर्वाचित किए जाते हैं? तो ये कुछ दिन पहले ही हमने देखा, पंद्रह सदस्य। लोक लेखा समिति में बाईस सदस्य होते हैं, पंद्रह आपके लोकसभा से आते हैं और सात सदस्य राज्यसभा से आते हैं। कांग्रेस द्वारा भारत की पूर्ण स्वतंत्रता के लक्ष्य की घोषणा किस अधिवेशन में रखी गई थी? सही आंसर है ऑप्शन ए, लाहौर का ऐतिहासिक अधिवेशन। भारत की संविधान सभा द्वारा राष्ट्रगान जनगण मन का हिंदी प्रारूप कब अपनाया गया? ये अपनाया गया 24 जनवरी 1950 में। निम्नलिखित में से कौन सा भारत के मानवाधिकार आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे? तो भारत के मानवाधिकार आयोग 1993 में बना, पहले अध्यक्ष थे न्यायमूर्ति रंगनाथ मिश्रा। नेक्स्ट है, नवसर्जित केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर के प्रथम उपराज्यपाल निम्न में से कौन थे? तो जम्मू एंड कश्मीर के पहले उपराज्यपाल थे गिरीश चंद्र मुर्मू। ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। वर्तमान में Manoj Sinha. Chief of defence staff तीनों सेनाओं की सेवाओं के विषय में किसके सैन्य सलाहकार हैं? तो जो सीडीएस थे ये होते हैं भारत के रक्षा मंत्री के सैन्य सलाहकार। ठीक है, और प्रथम सीडीएस आप सभी जानते हैं जनरल बिपिन रावत। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना किस वर्ष की गई थी? जो अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन है इसकी स्थापना 1919 में की गई थी। संपत्ति का अधिकार निम्न में से कौन सी श्रेणी में सम्मिलित है? संपत्ति का अधिकार पहले मूल अधिकारों में शामिल था, बाद में इसे हटाकर कानूनी अधिकार बना दिया गया। निम्न में कौन क्षेत्रीय परिषद की अध्यक्षता करता है? क्षेत्रीय परिषद की अध्यक्षता करते हैं भारत के गृह मंत्री। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। आपको यहाँ पे सूची मिलानी थी राज्य और राज्यसभा की सीटों के बारे में, तो इसका आंसर आप आसानी से कर देते। आप जानते हैं उत्तराखंड में तीन विधानसभा सीटें हैं, यानी कि बी का आंसर तीन होगा और ये केवल एक में दिखाई मिलता है, ऑप्शन डी। भारत में सार्क शिखर सम्मेलन सर्वप्रथम किस वर्ष आयोजित किया गया था? तो भारत के अंदर जो पहला सार्क शिखर सम्मेलन था भारत में हुआ पहली बार 1986 में बेंगलुरु में इसे आयोजित किया गया। निम्नांकित में से कौन सा संवैधानिक संशोधन भारत में पिछड़ी जातियों के लिए राष्ट्रीय आयोग के गठन से संबंधित है? सही आंसर है संविधान संशोधन 102। ठीक है, राज्य विधान परिषद के सदस्य का कार्यकाल कितना होता है? तो इसका कार्यकाल छह वर्षों का होता है। भारत द्वारा पहले प्रयोग नहीं की प्रमुख नाभिकीय नीति अपनाते समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? तो भारत जब परमाणु संपन्न देश हुआ उस वक्त भारत के प्रधानमंत्री थे अटल बिहारी वाजपेयी और उसी समय इस नीति को अपनाया गया था। निम्नलिखित तिथियों में से किस दिन भारत में नागरिक सेवाएं दिवस यानी सिविल सर्विसेज डे मनाया जाता है? सही आंसर है 21 अप्रैल को। केंद्रीय सूचना आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई थी? केंद्रीय सूचना आयोग इसकी स्थापना 2005 में की गई। वायु संरक्षण एवं प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम किस वर्ष बना था? यह अधिनियम 1981 में बना था। किस वर्ष लोकसभा में महिला सांसदों की संख्या न्यूनतम थी? तो देखिए महिला सांसदों की संख्या न्यूनतम थी जो 1977 में लोकसभा बनकर आई थी या चुनकर आई थी, ठीक है, 1977 में। निम्न में से किसे संसद की कार्यवाहियों में भाग लेने का अधिकार प्राप्त है? तो संसद की कार्यवाही में भाग ले सकते हैं जो अटॉर्नी जनरल होते हैं, भारत के महान्यायवादी, लेकिन इनको वोटिंग का अधिकार नहीं होता, लेकिन ये हिस्सा ले सकते हैं। उत्तरांचल अधिनियम निम्नांकित में से किस वर्ष अस्तित्व में आया? जो उत्तरांचल अधिनियम यानी कि नाम परिवर्तन अधिनियम था, ये अस्तित्व में आया 2006, यानी कि ये जो अधिनियम था 2006 दिसंबर में पारित हुआ और 1 जनवरी 2007 से लागू हो गया, जब उत्तरांचल का नाम वापस उत्तराखंड हो गया। उत्तराखंड राज्य का गठन आपने बताना था 9 नवंबर 2000 को हुआ। निम्न में से उत्तराखंड का वह कौन सा मुख्यमंत्री था जिसने विधानसभा में गैरसैंण को ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाने की घोषणा करी थी? वे थे त्रिवेंद्र सिंह रावत। औपनिवेशिक कुमाऊं और गढ़वाल में किस कमिश्नर ने राजस्व प्रणाली, फिर से पूछा गया, बहुत बार रिपीट हुआ, सर हेनरी रैमजे। उत्तराखंड से कितने लोकसभा सांसद निर्वाचित होते हैं? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है 5। टोबिन टैक्स किस पर लगाया जाता है? तो टोबिन टैक्स एक विदेशी विनिमय लेन देन पर इसे लगाया जाता है। इसको जिसने बनाया था उसी के नाम पर इसे टोबिन टैक्स कहा गया। उस व्यक्ति को नोबेल पुरस्कार दिया गया, लेकिन इस टैक्स को कहीं भी लागू नहीं किया गया। भारत में कृषि उत्पादों के बाजार को कौन विनियमित करता है? सही आंसर है ऑप्शन बी, राज्यों द्वारा अधिनियमित कृषि उत्पाद विपणन समिति अधिनियम, ठीक है, इसके द्वारा कंट्रोल किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन राष्ट्रीय विकास परिषद के संबंध में सही नहीं है? तो देखिए जो राष्ट्रीय विकास परिषद है इसके बारे में जो ये कथन है कि यह एक वैधानिक निकाय है। देखिए ना तो ये एक वैधानिक निकाय है, ना ये एक संवैधानिक निकाय है, यह केवल एक कार्यकारी निकाय है, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा।
ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में प्रतिपादित समावेशी विकास में निम्नलिखित में से क्या शामिल नहीं था? तो ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में गरीबी को घटाना शामिल था, रोजगार के अवसर को बढ़ाना शामिल था, पूंजी बाजार को मजबूत करना शामिल था, लैंगिक असमानता के बारे में वहां पे कोई भी ज्यादा नहीं था। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के बारे में क्या सही है? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष अपने केवल सिर्फ सदस्य देशों को कर्ज देता है, यह बिल्कुल सही है। एक मुद्रा के मूल्य में दूसरी की तुलना में, एक मुद्रा के मूल्य में वृद्धि दूसरी की तुलना में क्या होती है? तो इसे हम मुद्रा की मूल्य वृद्धि कहते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है कि मुद्रा स्फीति किसे फायदा पहुंचाती है? तो हमेशा याद रखना, मुद्रा स्फीति जब होती है या जब आती है तो जिनकी आय फिक्स होती है उनको नुकसान होता है, जो पैसा उधार देता है उसको नुकसान होता है, पैसा जो उधार लेता है उसको फायदा होता है। तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। ठीक है, उन्नीस सौ इक्यानवे में आर्थिक सुधार के बाद भारतीय अर्थव्यवस्था में निम्न में से क्या परिवर्तन हुआ? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, बी और सी इसके सही आंसर हैं। ठीक है, नेक्स्ट है इक्विटी स्वेट इक्विटी शेयर्स निम्नलिखित में से किसे आवंटित किए जाते हैं? जो स्वेट इक्विटी शेयर्स हैं ये कंपनी के कर्मचारियों और जो कंपनी के डायरेक्टर्स होते हैं इनको यहाँ पे आवंटित किए जाते हैं। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन की शुरुआत किन वस्तुओं के उत्पादन को बढ़ाने के लिए की गई थी? सही आंसर है यहां पर ऑप्शन डी, गेहूं, चावल और दालों के उत्पादन को बढ़ाने के लिए इस मिशन की शुरुआत की गई। भारत में किस प्रकार की कर प्रणाली पाई जाती है? तो भारत में अधोगामी प्रकार की जो कर प्रणाली है, टैक्स सिस्टम है, वो पाया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी योजना रोलिंग प्लान कही जाती है? सही आंसर है ऑप्शन सी, छठी जो पंचवर्षीय योजना थी उसे रोलिंग प्लान के नाम से भी जाना जाता है। क्योंकि देखिए पांचवी पंचवर्षीय योजना को 1974 में शुरू किया गया, बीच में जनता सरकार आ गई जिसने पांचवी पंचवर्षीय योजना को पांच साल भी पूरे नहीं करने दिए और एक नई योजना शुरू करी जिसे रोलिंग प्लान कहा गया। तो सही आंसर होगा छठवीं। निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो यहां पर ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, दोनों कथन सही हैं ऊपर के। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा विदेशी प्रत्यक्ष निवेश का उदाहरण नहीं है? सही आंसर है हमारा ऑप्शन सी, विदेशों में फार्मा कंपनी द्वारा निर्गत बॉन्ड और स्टॉक का क्रम। ठीक है, एग्जाम कैसा था, कितने क्वेश्चन यहाँ पे करने लायक थे जो नॉर्मल क्वेश्चन थे, कितने थोड़े, क्योंकि एग्जाम काफी अच्छा यहाँ पर Ukpsc के द्वारा बनाया गया था, बिल्कुल एक लेवल का एग्जाम था। तो उसके बारे में एंड में बात करेंगे और एंड में आपको कमेंट करके भी बताना है कि आपका ओवरऑल स्कोर कितना रहा, जो क्वेश्चन हमने यहाँ पर आंसर बताए हैं इसके अकॉर्डिंग। ठीक है, चलिए, और मैक्सिमम सभी सही हैं, आप इसको जब ऑफिशियल Answer Key आएगी तो उससे भी आप मैच करके देख सकते हैं।
नेक्स्ट है हमारा, विश्व व्यापार संगठन की निम्नलिखित सभी कारणों से कभी-कभी आलोचना की जाती है सिवाय इसके। तो किसके अलावा सब में उसकी आलोचना होती है? तो ऑप्शन डी इसका सही होना चाहिए कि ये उत्पादों की गुणवत्ता के ऊपर स्वतंत्र व्यापार का समर्थन करता है, ठीक है, फ्री ट्रेड का समर्थन करता है। यदि प्राथमिक घाटा शून्य है तो उधार की पूंजी राशि क्या होगी? तो उधार की राशि ब्याज भुगतान के ठीक बराबर हो जाएगी अगर प्राथमिक घाटा शून्य है, ठीक है। यूएनडीपी के किस मानव विकास रिपोर्ट में लिंग असमानता सूचकांक की शुरुआत की गई? जो ये नया सूचकांक था लिंग असमानता सूचकांक, इसकी शुरुआत 2010 की रिपोर्ट से की गई थी। यूएनडीपी की मानव विकास रिपोर्ट 2020 में भारत का मानव विकास सूचकांक रैंक कितना था? सही आंसर है ऑप्शन डी 131 था, ठीक है। निम्नलिखित में से किस वर्ष एमएसएमई का अद्यतन वर्गीकरण किया गया, यानी इनका लेटेस्ट क्लासिफिकेशन किस वर्ष किया गया, किस वर्ष इनकी एक नई डेफिनेशन दी गई? सही आंसर है 2020 में। निम्नलिखित में से कौन सी गिल्ट एज सिक्योरिटीज कहलाती हैं? सही आंसर है सरकारी प्रतिभूतियां, ठीक है। तो सरकार के द्वारा जो जारी की जाती है इन्हें ही गिल्ट एज्ड सिक्योरिटीज कहा जाता है। बहुपक्षीय विनियोग गारंटी अभिकरण किससे संबंधित है? तो माइगा ये संबंधित है एक अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम है ये, ठीक है, एक अंतर्राष्ट्रीय ऋण देने वाली एक संस्था है जिसका गठन 1988 में हुआ था। वस्तु एवं सेवा कर द्वारा निम्नलिखित में से किस कर को समाप्त किया गया था? तो देखिए, जब जीएसटी को लागू किया गया 2017 में तो उसके द्वारा जो अप्रत्यक्ष कर थे, इनडायरेक्ट टैक्स थे, उनको खत्म किया गया और जो मूल्य संवर्धित टैक्स है यह भी एक इनडायरेक्ट टैक्स है, तो हो सकता है इसका आंसर ऑप्शन सी सही आंसर होगा, ठीक है, वैट। निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिष्ठान उत्तराखंड में नहीं है? राइट आंसर है ऑप्शन सी HAL उत्तराखंड में नहीं है। उत्तराखंड में वैट किस वर्ष से प्रारंभ किया गया था? तो राज्य के अंदर वैट को 2005 में लागू किया गया। उत्तराखंड के कितने पर्वतीय जिलों में वर्ष 2020-21 में चाय विकास कार्यक्रम संचालित किया गया? सही आंसर है ऑप्शन बी 9 जिलों में इसकी शुरुआत की गई थी, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। उत्तराखंड में निम्नलिखित में से किस प्रकार के बैंकों की संख्या 2020-21 में सबसे कम थी? तो इसका आंसर मुझे नहीं मिला, आपको इसे कमेंट करके बताना है यदि आप इसके बारे में जानते हैं। अनुवांशिकी विज्ञान का जनक किसे माना जाता है? तो जेनेटिक्स का जनक माना जाता है जोहान ग्रेगर मेंडल को, ठीक है। रामसर स्थल क्या है? तो अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमियां ही रामसर स्थल होती हैं। 2021 का रसायन शास्त्र का नोबेल पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो ये दिया गया था बेंजामिन लिस्ट और डेविड मैकमिलन को।
वर्ष 2021 में 26वें संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कॉप 26 का आयोजन कहाँ हुआ? ये हुआ ग्लासगो में। अंतर्राष्ट्रीय संस्था डब्ल्यूडब्ल्यूएफ का प्रतीक चिन्ह क्या है? तो ये क्वेश्चन भी एक रिपीटेड क्वेश्चन है। महाकाय पांडा इसका क्या है? प्रतीक चिन्ह है, ठीक है, जाइंट पांडा। वर्तमान में भारत गणराज्य का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कौन सा है? सही आंसर है ऑप्शन डी भारत रत्न। सुदूर संवेदन तकनीक में निम्न में से किनका प्रयोग होता है? सही आंसर है जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती हैं, विद्युत चुंबकीय तरंग, इनका इस्तेमाल होता है। झूम क्या है? तो यह कृषि की एक पद्धति है। नेक्स्ट है हमारा, जिस पदार्थ में बड़ी संख्या में मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं और कम प्रतिरोध दर्शाता है क्या कहलाता है? तो उन्हें हम चालक कहते हैं, यानी कंडक्टर्स। प्रकाश की गति अधिकतम होती है निर्वात में। निम्नलिखित में से किस जंतु को भूमि का कृषक कहा जाता है? तो केचुए को कहा जाता है, ठीक है। स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? राइट आंसर है ऑप्शन सी, विटामिन सी की कमी के कारण होता है स्कर्वी। पशुओं के कृत्रिम गर्भाधान में प्रयुक्त शुक्राणुओं को किसमें संग्रहित किया जाता है? राइट आंसर है जो तरल नाइट्रोजन होती है इसमें। निम्नलिखित में से किस रासायनिक ग्रुप में सेलुलोज संबंधित है? तो इसका आंसर भी आपको कमेंट करके बताना है। मेरे अकॉर्डिंग जो सेलुलोज होना चाहिए शायद वसा इसका आंसर होना चाहिए, फिर भी आप इसको चेक जरूर करें। 92 का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, इसका भी मुझे आंसर नहीं मिला। दो जैविक समुदायों के मध्य का संक्रमण क्षेत्र क्या कहलाता है? राइट आंसर है इकोटोन, ठीक है, तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, यदि कोई इनपुट हाई है और आउटपुट भी हाई है तो कौन सा गेट होगा? अगर आपके दो इनपुट हैं और इनमें से अगर एक इनपुट हाई है तो आउटपुट आपका हाई ही मिल रहा है, अगर एक भी हाई है तो ऐसा गेट होता है और गेट, ठीक है। यहां पर एक सर्किट आपको बताकर दिया गया था और आपको बताना था कि जो आउटपुट होगा वो क्या होगा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी वन इसका आंसर होगा, ठीक है। ओएसआई रेफरेंस मॉडल की किस लेयर पर आईपी एड्रेस का प्रयोग होता है? तो देखिए जो आईपी एड्रेस होता है ये ओएसआई की नेटवर्क लेयर पर होता है, ठीक है। एक सात लेयर का ये एक नेटवर्क होता है ओएसआई, ठीक है, मॉडल, और इसकी नेटवर्क लेयर पर होता है आईपी एड्रेस। निम्नलिखित में से कौन सी कंप्यूटर सिस्टम में प्राथमिक मेमोरी है? तो कंप्यूटर सिस्टम की प्राइमरी मेमोरी है रैम। सीपीयू में कंट्रोल यूनिट का कार्य निम्न में से कौन सा होता है? तो कंट्रोल यूनिट का यहां पर कार्य क्या होता है आपका? ऑप्शन डी और ए में से इसका आंसर हो सकता है, ऑफिशियल के द्वारा ही इसका क्लियर हो पाएगा। आप इसका जरूर कमेंट करके बताएं।
नेक्स्ट है, उत्तराखंड में मैती आंदोलन के जनक कौन है? तो बहुत बार पूछा गया है कल्याण सिंह रावत। उत्तराखंड में किस स्थान पर भारतीय मौसम विभाग ने एक डॉपलर वेदर रडार को स्थापित किया है? तो ये कहां पर स्थापित हुआ है? मुक्तेश्वर में। भारत में वन अनुसंधान संस्थान की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? तो ये 1906 में स्थापित किया गया। और देखिए आज के जो एग्जाम थे वो दो एग्जाम हुए थे, एक आपका 150 नंबर का या 150 प्रश्न थे जिसमें जिसको हम अभी सॉल्व कर रहे हैं, और एक पेपर था जिसमें आपके 100 क्वेश्चन थे जिसमें मैथ, रीजनिंग, जो जनरल एप्टीट्यूड टेस्ट था उसका था। तो उसका सॉल्यूशन भी हम करेंगे कल, उसके सॉल्यूशन की वीडियो आएगी जिसमें हम सभी का पूरे 100 क्वेश्चन को एक साथ देखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है, केदारनाथ वन्यजीव अभयारण्य को किस जंतु के संरक्षण हेतु स्थापित किया गया? तो इसे हिमालय कस्तूरी मृग के संरक्षण के लिए बनाया गया था। इनमें से कौन सा उत्तराखंड का राजकीय वृक्ष है? बुरांस। निम्नलिखित में से किसे नोबेल शांति पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? सही आंसर है मारिया रेसा और दिमित्री मुराताव को यहाँ पे नोबेल शांति अवार्ड से सम्मानित किया गया था 2021 का। अन्नपूर्णा पर्वत पर चढ़ने वाली भारत की पहली महिला वो थी प्रियंका मोहिते। स्वर्गीय लता मंगेशकर को भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न कब दिया गया? तो इनको भारत रत्न 2001 में दिया गया था, ठीक है। मिताली एक्सप्रेस एक नई रेल यात्री जिसका हाल ही में उद्घाटन किया गया, ढाका को किस भारतीय शहर से जोड़ती है? तो ये ढाका को न्यू जलपाईगुड़ी जो कि पश्चिम बंगाल में है के साथ जोड़ती है। The world beneath his feet निम्न में से किसकी जीवनी है? तो यह जो किताब है ये पुलेला गोपीचंद की जीवनी है। किस भारतीय डॉक्यूमेंट्री को, एक मिनट फ्रेंड्स, किस भारतीय डॉक्यूमेंट्री को ऑस्कर 2022 के लिए नामांकित किया गया था? राइट आंसर है राइटिंग विद फायर को, ठीक है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। किस भारतीय राज्य ने जनवरी 2022 में छात्र स्टार्टअप और नवाचार नीति यानी एसएसआईपी 2.0 की शुरुआत करी? तो ये करी है गुजरात ने। जंगली हाथियों को रेलवे ट्रैक से दूर रखने के लिए पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे द्वारा अपनाई गई अनूठी रणनीति का नाम क्या है? तो इसका नाम है प्लान बी। विश्व रैपिड शतरंज 2021 किसने जीता? तो नोदिरेक बेक अब्दुसत्तोरोव के द्वारा इसको जीता गया था, ठीक है, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा, ठीक है, नोदिरबेक के द्वारा। विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व ओजोन दिवस 16 सितंबर को मनाते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित समाचार पत्रों में से किसने प्रतिष्ठित लोक सेवा श्रेणी में पुलित्जर पुरस्कार 2021 जीता? राइट आंसर है the time, the New York Times ने, ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा।
इनमें आपने बताना था कि किस व्यक्ति ने, किस खिलाड़ी ने टोक्यो में कौन सा पदक जीता है। कुछ दिन पहले जो जीके की हमारी सीरीज थी वहां पर मैंने आपको सातों खिलाड़ियों के खेल और पदक बताए थे। राइट आंसर है बजरंग पुनिया, जिन्होंने रजत नहीं कांस्य पदक जीता था। भारत में मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय की स्थापना किस स्थान पर की जा रही है? राइट आंसर है मेरठ। दिसंबर 2020 में गृह मंत्रालय ने सशस्त्र बल विशेष शक्तियां अधिनियम 1958 के अंतर्गत निम्न में से किस राज्य को 6 महीने के लिए अशांत क्षेत्र घोषित किया है? राइट आंसर है नागालैंड। आसफा के बारे में भी जीके की एक वीडियो में जो कुछ ही दिन पहले आई है उसमें हमने पूरे डिटेल से बात करी थी कि कब कब इसे लागू किया गया, किस किस राज्य से अब इसे हटा लिया गया, ठीक है, सारी बातें। निम्न में भारत के किस रेलवे स्टेशन को हाल ही में निजी क्षेत्र की सहभागिता के साथ एयरपोर्ट की तरह की आधुनिक सुविधाओं वाला बनाया गया? राइट आंसर होगा रानी कमलापति स्टेशन, भोपाल। नेक्स्ट है विश्व की यहां पर आपको आईटी कंपनी और उनके जो सीईओ है उनको साथ आपको मैच करना था। राइट आंसर है यहां पर देखिए गूगल के जो सीईओ हैं उनका नाम है सुंदर पिचाई, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट के कौन है? सत्या नडेला। ट्विटर के हैं पराग अग्रवाल और एडोबे के हैं शांतनु नारायण। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नवंबर 2021 में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के एशिया के सबसे बड़े हवाई अड्डे का शिलान्यास कहाँ किया? तो नरेंद्र मोदी ने जो एशिया का सबसे बड़ा हवाई अड्डा है कहां पर उसका शिलान्यास किया? तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा, ठीक है, नोएडा जो वहां पर है, जेवर एयरपोर्ट। प्रसिद्ध गंगा सागर मेला निम्न में से किस भारतीय राज्य में लगता है? तो गंगा सागर मेला पश्चिम बंगाल में लगता है। निम्नलिखित में से किस फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ चलचित्र के लिए गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2022 जीता? राइट आंसर है the power of the dog. Next है यहां पर आपको डांस बताना था कि कौन सा डांस किस राज्य से संबंधित है। राइट आंसर है ऑप्शन सी, ठीक है, तो ये आपको यहां पे देखना है। ऋग्वेद के सर्वाधिक मंत्र किस वैदिक देवता को समर्पित हैं? तो ऋग्वेद के सबसे ज्यादा मंत्र जो हैं वो इंद्रदेव को समर्पित हैं। निम्नलिखित में से किस स्थान पर प्रथम जैन परिषद का आयोजन हुआ? तो जैन परिषद को लेकर मैंने कुछ दिन पहले कम्युनिटी में भी एक क्वेश्चन डाला था जहां पर मैक्सिमम लोगों ने गलत आंसर किया था, जहां पर मैंने जो दूसरी जैन संगीति है उसके बारे में पूछा गया था और उसकी जो वीडियो थी उसमें मैंने पूरी डिटेल में आपको दोनों संगीतियों के बारे में, दोनों के अध्यक्षों के बारे में बताया था। जो पहली जैन परिषद हुई थी ये पाटलिपुत्र में हुई थी, ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से किस नाटक की रचना हर्षवर्धन के द्वारा की गई? तो हर्षवर्धन ने प्रियदर्शिका नाटक की रचना करी है।
निम्नलिखित में से कौन सा राजवंश महिला शासक रुद्रमा देवी से संबंधित है? राइट आंसर है काकतीय राजवंश। लीलावती का लेखक भास्कर द्वितीय कौन था? अब देखिए, जो हमारी एक मास्टर वीडियो आई थी अभी कुछ ही दिन पहले, मैं केवल उन वीडियोस की बात कर रहा हूं जो कुछ दिन पहले आई, पहले वाले के क्वेश्चन की बात मैं नहीं कर रहा हूं और ना उत्तराखंड के क्वेश्चन की, जो सिर्फ कुछ दिन पहले आई एक मास्टर वीडियो आई थी मध्यकालीन भारत की, और वहीं पर हमने देखा था कि लीलावती नाम की जो गणित की किताब है इसको किसने इसका अनुवाद किया था फारसी में। ठीक है, तो ये किसकी किताब है? गणित की है, तो भास्कर द्वितीय कौन होंगे? गणितज्ञ होंगे। वह धार्मिक पुस्तक जिसमें कृषि कर्म की आठ विभिन्न अवस्थाओं का वर्णन मिलता है, तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। ठीक है, और 130 का आंसर भी आपको कमेंट में बताना होगा, इसका आंसर भी मुझे नेट पे नहीं मिला। गधैया क्या था? तो, तो गधैया देखिए एक प्रकार का सिक्का था, ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। उद्रेंजियल किस वंश से संबंधित है? तो ये चेर वंश का एक शासक था। निम्नलिखित में से किस राष्ट्रकूट शासक ने एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया था? राइट आंसर है कृष्ण प्रथम ने। ठीक है, कुछ दिन पहले ही हमने इसको देखा। मौर्य काल में प्रणयम क्या था? तो मौर्य काल में प्रेम विवाह को प्रणयम कहते थे। निम्नलिखित में से किस राष्ट्रकूट शासक ने प्रतिहार शासक नागभट्ट द्वितीय को हराया था? तो जो प्रतिहार शासक है नागभट्ट द्वितीय, इसको पराजित किया था गोविंद तृतीय ने। हजार दिनारी किसे कहते हैं? मलिक काफूर को कहते हैं। निम्नलिखित में से कौन इल्तुतमिश का प्रतिद्वंदी नहीं था? तो देखिए इल्तुतमिश का प्रतिद्वंदी यहां पर ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होना चाहिए, जो अल्तुनिया था, क्योंकि ये रजिया सुल्तान का पति था और रजिया सुल्तान पावर में तब आती है, अल्तुनिया की एंट्री दिल्ली सल्तनत में तब होती है जब इल्तुतमिश मर जाता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी होना चाहिए। विजयनगर काल में दक्षिण भारत की किस नृत्य परंपरा का पहली बार विकास हुआ? तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो सकता है। निम्नलिखित में से किसने खजाइन उल फतूह नामक पुस्तक की रचना करी? तो जो भी हमने मध्यकाल भारत की पूरी मास्टर वीडियो देखी वहीं पर हमने देखा इसका रचयिता कौन था? आमिर खुसरो। निम्नलिखित में से कौन नूरजहां जुंटा का सदस्य नहीं था? देखिए नूरजहां जुंटा यानी कि जब जहांगीर पावर में आया तो नूरजहां ने एक गुट बना लिया था जिसे नूरजहां गुट या नूरजहां जुंटा कहा जाता था। इसके अंदर इसका पिता इतमादुद्दौला शामिल था, इसका भाई आसफ खान शामिल था और जहांगीर का बेटा खुर्रम यानी शाहजहां शामिल था। ठीक है, महाबत खान इसमें शामिल नहीं था। निम्नलिखित में से कौन कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था? राइट आंसर है जॉन साइमन। ठीक है, पैथिक लॉरेंस की अध्यक्षता में आया था, अलेक्जेंडर और क्रिप्स इसके सदस्य थे। भारत में वित्तीय विकेंद्रीकरण किसने प्रारंभ किया था? तो भारत में वित्तीय विकेंद्रीकरण लॉर्ड मेयो के द्वारा शुरू किया गया। गंगाराम और खीमदेव नामक दो भाई किस आंदोलन के दौरान शहीद हुए? तो ये शहीद हुए भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान। ठीक है, जो सल्ट जो घटना हुई थी यहाँ पे, तो उसके दौरान ये शहीद यहाँ पर हुए थे। ठीक है, 5 सितंबर 1942 खुमाड़ में।
राजा राम मोहन राय की प्रसिद्ध कृति गिफ्ट टू मोनोथेइस्ट किस भाषा में लिखी गई थी? अब देखिए इसका जो आंसर है ये है ऑप्शन ए फारसी भाषा में। राजा राम मोहन राय ने इस किताब को फारसी में लिखा, बाद में ये किताब इस नाम से अंग्रेजी में अनुवादित की गई। ठीक है, तो इसका राइट आंसर किसमें होगा? ऑप्शन ए फारसी। उन्नीस सौ उनतीस में महात्मा गांधी ने किस स्थान पर अनाशक्ति योग के अनुवाद का कार्य पूरा किया था? कौसानी में। भारतीय संघ में विलय के समय टिहरी राजा कौन था? तो टिहरी का राजा था मानवेंद्र शाह। टिहरी रियासत के पहले नरेश कौन थे? तो टिहरी के पहले नरेश थे ऑप्शन ए सुदर्शन शाह। कालू मेहरा संबंधित है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से। निम्नलिखित मध्यकालीन ग्रंथों में से कौन उत्तराखंड के इतिहास का स्रोत नहीं है? तो इसको भी हमने कुछ दिन पहले ही जो हमारी जीके की दस बारह वीडियोस हुई हैं उन्हीं में हमने देखा था कि बाबरनामा में उत्तराखंड के बारे में जानकारी नहीं मिलती है। नेक्स्ट है और अंतिम प्रश्न था आपका, विषुवत रेखा निम्न में से किस देश से नहीं गुजरती है? तो जो इक्वेटर है ये मैक्सिको से नहीं गुजरती है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स ये था आज का पेपर जो अपर पीसीएस का एग्जाम था। डेढ़ सौ क्वेश्चन इसके अंदर पूछे गए थे। मैक्सिमम क्वेश्चन के आंसर जो मैंने आपको बताए, मैंने उनको देखा, कुछ क्वेश्चन हैं जिनके आंसर नहीं मिले, लेकिन मैक्सिमम के आंसर हमने यहाँ पर आपको बताए। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। आप आंसर्स को मैच कीजिएगा, आपके कितने क्वेश्चन यहां पर बन रहे हैं और जो क्वेश्चन के आंसर मैंने यहां पे नहीं बताए उनके आंसर यदि आप जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर आप बता सकते हैं। रही बात की एग्जाम की कट ऑफ कितनी जा सकती है, तो देखिए कट ऑफ के बारे में अभी कोई भी आइडिया नहीं लगाया जा सकता, क्योंकि इसके साथ जो एप्टीट्यूड वाला पेपर था वो भी हुआ है, वो थोड़ा सा लेंथी पेपर भी था, तो उसका भी सॉल्यूशन करके हम कल उसको देखेंगे, एक पोल कम्युनिटी में देखेंगे, तब जाके एक जो कट ऑफ का आइडिया होता है वो हो लग पाता है। लेकिन जो कट ऑफ है ओरिजिनल वो तो ऑफिशियल answer key आने के बाद ही आपको कोई बता पाएगा। ठीक है, तो अभी आप कट ऑफ के चक्कर में ना पड़े। जो ये वाला एग्जाम था डेढ़ सौ नंबर का मार्क्स था, डेढ़ सौ क्वेश्चन थे, आप अपने मैच कीजिए कितने आपके स्कोर आ रहे हैं, और जो दूसरा वाला पेपर है वो क्वालिफाइंग नेचर है, उसमें केवल आपको पासिंग मार्क्स लेकर आने हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, वीडियो को लाइक करें, चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। कितना स्कोर आपका डेढ़ सौ में से बन रहा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और कोई क्वेश्चन यदि अगर मैंने गलत बताया है तो उसको भी आप नीचे करेक्ट कर सकते हैं। जिनके आंसर मैंने नहीं बताए हैं तो उनके आंसर भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thank you friends.